और बेतर जाता तो डामेज बिलता बढ़ जोकर पोजिशन किसी भी समय रिवील हो सकती है इस प्लेयर की हलकी सी भी आवास भारी पड़ेगी और जोकर चार शिकारियों के सामने घात लगा के बैठा ये शेर एक ग्रनेड और एक मोलोटॉव है उनके पास फाइनली वो एक ग्रनेड को किया जा रहा है जोकर पिछले माच में बहुत शानदार खेल कर गए पर नहीं वो ग्रनेड ठिकाने पर नहीं गया मोक्ष उनको अभी भी अंदाजा है नहीं जोकर मुस्कुराहट उनके चेहरे पर पर एक मोलोटॉव है अभी भी उनके पास हैदबा हाइड्राज अभी भी खोच रहें कि वो ग्रनेड आया तो आया कहां से परहस पे रोज उनके पास भी एक मौका बन सकता है कि हैदबा हाइड्राज के खिलाडियों को थोड़ा तो नुक्सान दिया जाए एक प्लेयर को नॉस्किया तो मुश्किले बढ़ेंगी तीम लिम्रा के प्लेयर वो हील बाटल अभी भी कर रहे हैं लेजिट की पोजिशन वो भी काफी इंपोर्टन लेजिट की पोजिशन सबसे ज्यादा जरूरी है वो गाड़ी वो ब्लास्ट करेंगे कवर बढ़िया जाएगा और वो खिलाडी जोन के अंदर है पर रेड़न वो प्लेजोन के बाहर से उन्होंने हील बैटल के छोड़ दिया रेड़न वो डाउन कर दिये गए पर जोकर अब उनके पास पूरा मौका है कि आदे हो पाई उठा पाई फारली जोकर वो उपर उटें कुने डाउ जोकर हसते हसते पूछ रहे है के यू फील दा स्पार्क कोची इस लोबी के अंदर आग लगा दिये इस खिलाडी ने हैदराबाद हाई राज दो तरफावार हुआ था दो प्लेस बैक तुबैक डाउन हुए थे फिर जोकर आए फाइदा दिखाया उनोंने अपनी टीम के लिए लड़रहे रहे है खिलाडी को और नौक इंतजार कर रहें को यह इंतचा कर रहे है टीम XB fender we all लौ और एड़ फेल्ज साय मिला था आज के दिन पे जोकर का वो जल्वाद बुरुनेड वो शाथदार जोकर आज के दिन पे क्या बढ़िया वो खिलाड़ी खेल कर गया पिछले मैच में जे फेनिशन्स निकाले आज के दिन पे वो